हलो डियर स्टुडेंट्स फिर आज टेंथ क्लास की गोल्डन डिस्क का पॉजिटिव हैल्थ जो उसके ऑथर सुब्रदत हैं को लेकर मैं आपके सामने हूँ इसके तीन पाइट पहले आचुके हैं इस चौथा पाइट है आए सबसे पहले वर्ड मिनिक्स देखते हैं एक्सपेक्टेशन्स अपेक्षा हैं, रैस्पोंसिबिलिटी जिम्मेदारी, एम्बीशन महत्वकांग्षा हैं, प्रेशर दवाग, ट्रेमेंडस अत्यदिक, फ्रस्ट्रेशन हताशा, स्ट्रेस तनाव, एक्सपेरिमेंटेशन प्रयोग, रिलेटेड संबंदित, अबिभावकिय, कन्वेंशनल पारंपरिक, एटिट्यूड, द्रस्टिकोण, अडोलेसेंट, किशोर, जैनेरेशन्स, पीडियां, एम, धेय, फैमिली प्लानिंग, परिवारनी योजन, बर्थरेट, जन्मदर, कपल, दंपत्ती या योगल, आगे देखें, गैप, अंतराल डैप्रिव, वंचित करना, केंट्रिब्यूट, योगदान करना, वेलफेयर, कल्यान, मैंटेनेंस, रख रखाओ, रेलाक्स, तनावमुक्त करना, अकर होना, स्टेटिस्टिक्स, आँक्डे, रियलिस्टिक, सत्यता, तू डिल विद, निपतना, पैनिक, घवराहत, मैनेज संभालना, इमर्जेंसी सिच्वेशन, आपात स्तिती, कॉंटेक्टिंग, संपर्क में आना, एंटिबायोटिक्स, प्रतिजैविक ओशिधिया, पेनकिलर्स, दर्दनाशक, तू बी मॉनिटर्ड, देख रेक करना, आईए लेसन शुरू करते हैं, एक्स्पेक्टिशन्स ए स्वाबाविक प्रवती या सहज प्रवती के कारण, जादातर मातापिता अपने बच्चों को अत्यादिक प्यार करते हैं, अत्यादिक इसने करते हैं, वो उनकी देख बाल करते हैं, फिर भी जादातर उनकी अपेक्षाएं यानि ज़्यादा तर बच्चे उनकी फिर भी अधिक तर उनकी अपेक्षाएं और महत्वा कांग्षाएं बच्चों पर भहुत ज़्यादा दबाब डालती हैं जब बच्चे अपने माता-पिता की मैत्वा कांग्षाओं के इस्तर तक नहीं पहुँच बाते तो वो अत्यदिक कुंटित अत्वा तराव गरस्त हो जाते हैं या अपने यह कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा वो हताश हो जाते हैं और तराव गरस्त हो जाते हैं यह उन्हें इस इस्तिती की वास्त्विक्ताओं से बचने के लिए एक उपाए के रूप में एक तरीके के रूप में ड्रक्स यानि नशीले पदार्तों के सेवन और ऐसे ही कुछ संबंदित व्यवारों की ओर ले जा सकती हैं फ्रॉम दा बिगनिंग चिल्डन शुड बे अलाउट टो डवलप इन दियर आउन नेच्रॉनल हैपी वे विदे दी कंट्रोल अफ पैरेंटल यानि अभिवाव की हैं लव गाइडेंस एंड केर एंड विदाउट तुमच प्रेशर शुरू से ही बच्चों को माता-पिता के प्यार निर्देशन वे देखमाल में बिना बहुत ज़्यादा दवाब के उनके अपने स्वाभाविक खुशहाल तरीके से विक्सित होने देना चाहिए एद्पिता के पानंपरिक द्रश्टिकों में थोड़ा सा बदलाव, थोड़ा सा परिवर्तन नशीले पदार्तों पर निर्वर्ता और किशोर आवस्ता की अन्य समस्याओं के कई मामलों को रोकने में मददगार हो सकता है या साहयक हो सकता है हमें विश्व परियावनन के प्रती अपने मातापिता की जिम्मेदारियों को अपने अभिबावे की जिम्मेदारियों को भी समझना चाहिए remember that the living space of this world is limited and we must have enough space for our future generation to live happily इसमन रखिये, याद रखिये कि विश्व में रहने लायक इस्थान बहुती सीमित है और हमें अपनी भावी पीडियों के लिए प्रसन्नता पूर्वक रहने योग्य परियाप्त इस्थान तो अवश ही छोड़ना होगा To achieve that aim, इस लक्ष को पानी के लिए, we must practice family planning and limit the birth date of having only one or two children per couple हमें परिवार नियोजन यानि सुद्धिश को पानी के लिए हमें परिवार नियोजन अपनाना चाहिए और प्रती दंपती यानि प्रती युगल सिर्फ एक या दो बच्चे रखकर जन्मदर को सीमित करना चाहिए between each birth there should be a gap of three or four years so that each child is not deprived of the right to sufficient parental love and care प्रती बच्चे के जन्म के बीच तीन या चार वर्ष का अंतर होना चाहिए ताकि प्रती बच्चा माता पिता के लाड़ प्यार वे देख भाल के अधिकार से वंचित नहीं हो फैमिली प्लानिंग really means family welfare as it helps to keep women healthy enough to contribute to a happy home environment परिवार नियोजन का वास्त्विक तौर पर अर्थ परिवार कल्यान है क्योंकि यह महिलां को समुचित स्वास्त प्रदान कर घरिलू वतवरन को आनंद दायक बनाने में योगदान करता है A happy healthy mother is a key to the welfare of the whole family एक प्रसन स्वास्त मा संपून परिवार के कल्यान की कुंजी होती है The mind is most important in the maintenance of positive health संपून स्वास्त बनाई रखने में मन सरवादिक महत्पून है To develop a healthy mind, it is important to learn to relax properly and to develop ways to deal with day-to-day stress स्वास्त मन के विकास के लिए सही तरीके से तनाव मुक्त होना सीखना तथा दैनिक यानि रोज मर्रा के तनाव से मुक्ती पाने का तरीका सबसे अधिक महत्पून है Many diseases such as high blood pressure and some heart problems are thought to be related to stress So by using relaxation techniques, you may avoid many health problems कई बीमारियां जैसे high blood pressure यानि उच्च रख्तचाप और हरदे की कुछ समस्याएं तनाव से सम्मंदित समझी जाती हैं, मानी जाती हैं अते तनाव मुक्ती की तक्निकें अपना कर आप स्वास्त की कई समस्याँ से अपना बचाव कर सकते हैं However, however means तथापी Even when we enjoy good health, disease may occur जब हम अच्छे स्वास्त का अनंद ले रहे होते हैं तब भी संभवे की बीमारियां हो जाएं According to international statistics, each person is at risk of becoming sick और injured about twice a year on average अंतरास्ट्रिये आंकणों के अनुसार प्रत्येक व्यक्ती के एक वर्ष में Averagely यानि औसतन लगबग दो बार बीमार पड़ने या चोट लगने की आशंका बनी रहती है It is important to deal with any sickness और injury in a realistic and intelligent way without panic किसी भी बीमारी या चोट से बिना किसी गवराट के वास्तिविक एवं बुद्धी मत पूर्ण तरीके से निपटना अत्यदिक मैत पूर्ण है Knowledge of the body should help you to manage an emergency situation before contacting a doctor for proper medical management when necessary आवशक होने पर उचित चकित्सिये विवस्ता के लिए डाक्टर से संपर्ग करने से पहले आपातकानीन परिस्तिती को समालने में आपका शरीर से सम्मंदित ज्यान आपकी मदद करेगा Any medications or drugs such as antibiotics or strong painkillers need to be monitored by a doctor or other qualified person in the health profession किसी भी दवाई यानि ओशिदी या नशीले पदार्थ जैसे प्रती जैविकों या तीवर दर्द डाशकों को एक चिकित्सक या स्वास्ति व्यवसाई में लगे किसी अन्य योगी व्यक्ती से जाच करा लेना वेतर होता है आवश्यक होता है अब हमारा जब यह positive health यह जो चार पार्ट में था यह complete हो गया है अभी आगे इसके question answer देखेंगे जो important है आप वो learn करना है अपनी copy में note down करना है और इसके बाद में एक अगले वीडियो में एक नए lesson के साथ में अपन फिर मिलेंगे बाई करता प्राइब करना है अगले है आफ में उढ़ार बाईब करना है आपth नए जो साहः भी यह किंएते हैं वड़त यही हो एंगले मालाओ रचलना है आप बागंव거 टो करने हैं वीवादेन खारोबस त लूप सुर्व संयु जूए